नमस्कार अमबाला ब्रेकिंग न्यूज में आपको स्वागत है आपको बता दे कि करनाल के नोवल्टी रोड पर अर्ध नगन वस्था में एक महिला का शव बरामत हुआ शव पूरी तरह से खून से सना हुआ था पुलीस ने हब हत्य की आशंका जताई है फिलहाल पुलीस ने शव को अपने कवजे में लेकर जान शुरू कर दिये महिला का शव नगन वस्था में मिलने से करनाल में संसनी फैल गई शव की जानकारी आसपरोस के लोगों ने पुलीस को दी जिसके बाद पुलीस मोके पर पहुँची शव की शनाक्त फिलाल नहीं हो पाई है लेकिन पूरा शव खून से भरा हुआ था और पुलीस को भी महिला की हत्या की आशंका लग रही है इस शव के मिलने के बाद से नोवल्टी रोड के आसपरोस के लोग डरे हुए है फिलाल पुलीस ने शव को कबजे में लेकर चांच शुरू कर दी है और शव को पोस्ट मार्टम के लिए पोस्ट मार्टम हाउस भेज दिया है देखना ये होगा कि इस गुत्थी को कब तक पुलीस सुल्जा पाती है सब बरामद हुआ है नगन वस्ता में खून से जना हुआ क्या पता चल पाया सर इसका भी कुछ नहीं पता चल पाया है लेकिन खून काफी सारा बिकरा हुआ है उपर तक गया हुआ है बेंबू सिक्स अब क्या किया जिया गाई अब इसका है और फ्रोषप पर लगा रहे हैं और प्रोषप याद में पर्पी तो कपड़े नी डाले हुए बोई शरीफ नीडाले है तो हर खबर के लिए बने रहे हमारे साथ हमारे फेस्बुक पेज अंबारा प्रेकिंग न्यूस पर और यूट्यूब पर भी हमें सब्सक्राइब करें और अपनी फोन स्क्रीन पर डेली अपडेट्स पाने के लिए प्ले स्टोर से हमारी एप भी डाउनलोड करें